जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल shikshadarshan में। तो हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग energy टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग चैप्टर वन, चैप्टर टू कंप्लीट कर लिए हैं। चैप्टर टू में हम लोग वर्क, Power और उसके बाद हम लोग energy देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जनरल साइंस। जनरल साइंस जो है RRB group D, NTPC, ALP, RRB JE, paramedical, RPF constable, SI आदि एग्जामों में पूछा गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का संकलन है। तो हम लोग youth competition बुक से हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और पिछले वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी से रिलेटेड सारा वीडियो है। दोस्तों हम लोग इस वीडियो इस बुक का भाग वन स्टार्ट किए थे, जो भाग वन में है भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स को हम लोग स्टार्ट किए थे भाग वन में। तो भाग वन का चैप्टर वन हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें यूनिट, मेजरमेंट, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट और फिजिकल क्वांटिटी है। और दूसरा चैप्टर मैकेनिक्स को हम लोग देख रहे थे। मैकेनिक्स में हम लोग वर्क कंप्लीट कर लिए हैं, Power कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग energy में है, energy का कुछ ऑब्जेक्टिव देखे हैं, न्यूमेरिकल बनाए हैं और कुछ बाकी है, तो हम लोग energy को कंप्लीट करते हैं। उसके बाद हम लोग मास देखेंगे, उसके बाद न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन देखेंगे और धीरे धीरे करके सारा टॉपिक को हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो हम लोग सेकेंड चैप्टर में energy को कंप्लीट कर energy को हम लोग देख रहे थे। energy में हम लोग लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी टू क्वेश्चन देख लिए हैं। तो चलिए हम लोग energy का अगला जहाँ से छोड़े हैं वहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वर्क Power को देखने के लिए आप इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट बना हुआ है वर्क Power का और फर्स्ट चैप्टर का उसी में है। करीब करीब हम लोग दस से ग्यारह वीडियो देखे हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोग वन थर्टी टू क्वेश्चन तक देखे थे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे वन थर्टी थ्री से। वन थर्टी थ्री क्वेश्चन कहता है ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास क्या होता है? ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास क्या होता है? तो ऊपर ऑप्शन ए में कहता है गतिज ऊर्जा, बी में कहता है यांत्रिक ऊर्जा, सी में कहता है मांसपेशीय ऊर्जा और डी में कहता है स्थितिज ऊर्जा। तो दोस्तों हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे ऊपर उठाए गए हथौड़े या घन या फिर और कोई वस्तु जो ऊपर उठ के स्थिर हो गया हो, यानी कि कुछ हाइट पे जाके स्थिर हो गया हो, तो उसमें होगा स्थितिज ऊर्जा। कौन सी ऊर्जा होगा? स्थितिज ऊर्जा होगा। ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर 134 कहता है, क्वेश्चन नंबर 134 कहता है यांत्रिक ऊर्जा और यांत्रिक ऊर्जा जो है यानी कि मैकेनिकल ऊर्जा, कौन सी ऊर्जा? मैकेनिकल ऊर्जा। गतिज ऊर्जा और डॉट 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 का संयोजन है, यानी कि गतिज ऊर्जा और किसका संयोजन है, यानी कि किसको ऐड करने से यांत्रिक ऊर्जा मिलती है। तो यांत्रिक ऊर्जा है दोस्तों गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक ऊर्जा, kinetic energy plus potential energy का संयोजन है, यानी कि काइनेटिक energy और पोटेंशियल energy को ऐड करेंगे तो मैकेनिकल energy निकलेगा। ठीक है, देखिए इसका ऑप्शन कौन सा ऑप्शन सी सही है।
इसका डिस्कशन कहता है किसी भी यांत्रिक प्रणाली यानी मैकेनिकल सिस्टम के अवयव में निहित गतिज ऊर्जा एवं स्थितिज ऊर्जा, यानी कि जो उसमें निहित है यानी कि संयोजित है कौन, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग को क्या कहते हैं, मैकेनिकल एनर्जी कहते हैं या यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। इस प्रकार यांत्रिक ऊर्जा किसी प्रणाली की गति एवं उसकी स्थिति से संबंधित है। यदि यांत्रिक प्रणाली यांत्रिक मैकेनिकल एनर्जी एवं मैकेनिकल एनर्जी एवं काइनेटिक एनर्जी तथा स्थितिज ऊर्जा हो तो मैकेनिकल energy is equal to क्या होगा, मैकेनिकल energy is equal to होगा kinetic energy, kinetic energy plus potential energy. क्या होगा, mechanical energy is equal to kinetic energy plus potential energy. अब देखिए दोस्तों, एनर्जी का मात्रक क्या होता है, एनर्जी का मात्रक यानी कि यूनिट क्या होता है, तो एनर्जी का यूनिट होता है जूल। ठीक है, अब जूल कैसे आया एनर्जी का यूनिट, तो आप इसको समझने के लिए आप पिछले वीडियो को जरूर देखिएगा, तब समझ में आएगा कि जूल कैसे आया, न्यूटन कैसे आया, न्यूटन मीटर कैसे आया, बाकी सारे को समझने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 135 को देखते हैं। कहता है यदि एक वस्तु का वेग, कोई वस्तु है वह वेग चल रहा है, प्रारंभिक वेग का दो गुना हो जाता है। मान के चलिए कोई वस्तु है वो भी वेग से चल रहा है, कौन से वेग से चल रहा है, भी वेग से चल रहा है। कुछ देर के बाद वह टू भी से टू भी वेग से चलने लगता है, यानी कि प्रारंभिक वेग से क्या हो जाता है, दो गुना हो जाता है। तब उसकी गतिज ऊर्जा इसकी स्थितिज ऊर्जा, तब उसकी गतिज ऊर्जा इसकी प्रारंभिक गतिज ऊर्जा की एन गुनी हो जाती है। तो एन का मान क्या होता है, देखिए कहता है कि वो अपनी वेग से क्या हो जाता है, दो गुना हो जाता है। प्रारंभिक मान के चलिए कि प्रारंभिक एग्जाम्पल के तौर पर प्रारंभिक वह एक्स मीटर पर सेकेंड के स्पीड से चल रहा था, लेकिन जैसे ही कुछ देर के बाद क्या हो जाता है, टू एक्स मीटर पर सेकेंड के स्क्वायर से चलने लगता है, चलने लगता है, उसका वेग क्या हो जाता है, दुगना हो जाता है। तो उसका जो काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा, उसका मान क्या होगा, उसका मान क्या होगा, वो कितनी गुना हो जाएगी। देखिए दोस्तों, अब इसकी मान तो हो जाएगी चार गुना, लेकिन कैसे हुआ चार गुना वो हमको समझते हैं डिस्कशन में। कहता है यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान एम है, वेग भी हो तो उसका काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, उसका काइनेटिक एनर्जी का मान होगा, उसका काइनेटिक एनर्जी का मान होगा, काइनेटिक एनर्जी का मान क्या होगा, one by two M V square. उसका काइनेटिक एनर्जी का मान क्या होगा, one by two M V square. अगर सिंपल है तो, अगर सिंपल नहीं है, सिंपल नहीं है, सिंपल नहीं है तो क्या होगा। अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि उसकी वेग दुगुना होने पर, दुगुना करने पर उसका वेग क्या करना है, दुगुना करना है, उसका वेग दुगुना करना है, यानी कि v one is equal to V और v two is equal to two V. ठीक है, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी क्या, इनिशियल वेलोसिटी है v और फाइनल वेलोसिटी है टू we. अब हम लोग इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी में रिलेशन देखेंगे काइनेटिक एनर्जी पर।
गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी जब इनिशियल पर क्या होगा, one by two, one by two M V one square, M V one square. अब कुछ देर बाद क्या हो गया उसका, वन बाई टू हो गया, one by two M V two square, और वी टू का मान क्या है, टू भी, ठीक है, इसको स्क्वायर करेंगे। ये दोनों क्या है, ये दोनों कांस्टेंट है, तो यहाँ पे वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, तो यहाँ पे दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार, यानी कि चार गुना जो है से ये दोनों में सेम है, बस क्या चेंज हो गया, इसमें टू भी है, वो स्क्वायर हो जाएगा तो चार गुना, यानी कि काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा पहले की अपेक्षा, पहले की अपेक्षा हो जाएगा चार गुना वो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 136 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 136 कहता है, क्वेश्चन नंबर 136 कहता है दोस्तों, किसी तने हुए रबड़ बैंड में, कोई रबर बैंड है उसको खींचे हुए हैं, क्या किए हुए हैं, ताने हुए हैं, किस प्रकार की ऊर्जा निहित है। देखिए वह क्या हुआ, रुका हुआ है, वह चल नहीं रहा है, खींचा हुआ तो है लेकिन रुका हुआ है, तो कौन सी ऊर्जा है उसमें, तो उसमें भी स्थितिज ऊर्जा है। कौन सी ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा है। वह तना हुआ है तो इसमें कौन सी ऊर्जा है, स्थितिज ऊर्जा है। रुका हुआ है तो जैसे उठा हुआ हथौड़ा, तना हुआ रबर बैंड, खींचा हुआ धनुष, ये सब सारे में क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा होता है। या चाबी भरी गाड़ी, उसमें भी क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा होता है। रुका हुआ है तो स्थितिज ऊर्जा है। ऑप्शन बी सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 137 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 137 कहता है, क्वेश्चन नंबर 137 कहता है किसी खींचे हुए रबर बैंड, फिर से वही क्वेश्चन है, किसी खींचे हुए रबर बैंड में किस प्रकार की ऊर्जा निहित होती है, तो उसमें भी कौन सी, ऑप्शन ए सही है, स्थितिज ऊर्जा। ये 2018 में पूछा गया था, ये RRB ALP में पूछा गया था, अभी group D में पूछा गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 138 देखते हैं। कहता है इनमें से किसे ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। हम लोग देखे थे पिछले वीडियो में कि ऊर्जा को न बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। कौन सी, ऑप्शन ए सही है, यानी ऊर्जा जो है उसको न बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। तो क्या करते हैं हम लोग, एक रूप से एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफर करते हैं। एक रूप से क्या करते हैं, दूसरे रूप में ट्रांसफर करते हैं, इसको न बनाते हैं और न नष्ट करते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफर करते हैं। जैसे मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में ट्रांसफर करते हैं, किसके द्वारा ट्रांसफर करते हैं, तो हम लोग मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में ट्रांसफर करते हैं डायनेमो द्वारा। चलिए आगे देखते हैं। आगे कहता है क्वेश्चन नंबर 139, क्वेश्चन नंबर 139 कहता है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 139 कहता है, क्वेश्चन नंबर 139 कहता है यदि एक वस्तु की गतिज ऊर्जा, यदि एक वस्तु की गतिज ऊर्जा उसके प्रारंभिक मान का 256 गुना हो जाए, गतिज ऊर्जा क्या है, 256 गुना हो जाए। मान के चलिए कि पहला का पहले वाला वस्तु के गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी फाइनल यानी कि अब वाला काइनेटिक एनर्जी कितना गुना है, दो सौ छप्पन गुना हो गया। तो नया रेखीय संवेग क्या होगा, तो नया रेखीय संवेग क्या होगा, तो चलिए इसका हम लोग अच्छा से बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर 139 कहता है, इसका डिस्कशन देखते हैं। कहता है प्रारंभिक गतिज ऊर्जा क्या है, प्रारंभिक गतिज ऊर्जा है one by two M V square, ठीक है। उसको हम लोग परिवर्तित गतिज ऊर्जा कितना हो गया, दो सौ छप्पन गुना, तो इसे दो सौ छप्पन में भाग गुना कर देंगे, वन दो सौ छप्पन गुने one by two M V square, ठीक है। प्रारंभिक क्या था, प्रारंभिक तो हम लोग मान लिए कि जो था one by two M V square, लेकिन जब परिवर्तित कर दिए तो कितना हो गया दो सौ छप्पन into one by two M V square. अब कह रहा है संवेग पूछ रहा है हमसे, क्या पूछ रहा है, रेखीय संवेग पूछ रहा है। तो संवेग के लिए मास और वेलोसिटी से मतलब है, संवेग के लिए किसको मतलब है, मास और वेलोसिटी से मतलब है, और किसी से मतलब नहीं है। तो हम लोग देखेंगे मास और वेलोसिटी में, मास और वेलोसिटी में 16 गुना का अंतर हो जाता है। कितना गुना का, परिवर्तित करने पर 16 गुना का अंतर हो जाता है, यानी कि ऑप्शन बी सही है इसका। क्या सही है, ऑप्शन बी सही है। प्रारंभिक मान का 16 गुना होता है, कितना हो जाएगा, प्रारंभिक मान का 16 गुना हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 140। क्वेश्चन नंबर 140 कहता है किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास, किसी किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को कहा जाता है। स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को क्या कहते हैं, तो स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। किसी वस्तु को स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को क्या कहते हैं, उसको हम लोग स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। ऑप्शन सी सही है। क्वेश्चन नंबर वन वन फोर्टी वन कहता है गतिज ऊर्जा किसके बराबर होता है। गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी, तो काइनेटिक एनर्जी बराबर आप लोग जानते हैं दोस्तों हाफ एम वी स्क्वायर, क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो ऑप्शन ए सही है। काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर होता है, तो हाफ एम वी स्क्वायर का बराबर होता है। चलिए question number question number one forty two कहता है द्रव्यमान एम वाली एक वस्तु को भी वेग के साथ स्थानांतरित होता है तो उसमें काइनेटिक एनर्जी के है, यानी कि एम भी एम द्रव्यमान है, भी वेग है और काइनेटिक एनर्जी के है, तो इसका वेग दुगुना कर देने पर इसकी गतिज ऊर्जा में क्या प्रभाव पड़ेगा। तो जैसे ही वेग को दुगुना करेंगे तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। कितना गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। देखिए वेग जो है से वेग का वर्ग चलता है, वेग का स्क्वायर चलता है, तो वेग को दो गुना करेंगे तो दो का स्क्वायर होगा तो चार हो जाएगा, यानी तीन गुना करेंगे तो तीन का स्क्वायर होगा तो यानी नौ गुना हो जाएगा, छह गुना करेंगे तो छह का स्क्वायर होगा यानी कि छत्तीस गुना हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही वेग में कोई मल्टीप्लाई करता है तो स्क्वायर के रूप में परिवर्तित हो परिवर्तित होता है। तो वेग को कितना गुना कर रहा है, दो गुना कर रहा है, तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, चार गुना हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन सी सही है। अब देखते हैं आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है किसी संकुचित स्प्रिंग यानी कोई स्प्रिंग है, स्प्रिंग है उसको दबाया हुआ है, संकुचित किया हुआ है, इधर से भी फोर्स लगा के और आगे इधर से भी फोर्स लगा क्या किया हुआ है, उसको संकुचित किया गया है, ठीक है।
सामान्य लंबाई के स्प्रिंग से अधिक ऊर्जा होती है। सामान्य लंबाई माने कि जो नॉर्मल छोड़ा गया है, फ्री छोड़ा गया है, वो उसकी लंबाई इससे ज़्यादा होती है, ठीक है। तो जो संकुचित स्प्रिंग है उस सामान्य लंबाई वाला स्प्रिंग से क्या होती है, अधिक ऊर्जा होती है, क्योंकि स्प्रिंग संकुचित होने के कारण उसमें उसमें क्या होता है, स्प्रिंग जो है संकुचित हो गया है, तो उसके कारण उसमें कौन सी ऊर्जा होती है, तो उसके कारण इसमें होती है, उसके कारण इसमें होती है कौन सी ऊर्जा होती है, अधिक संकुचित होने के कारण उसमें स्थितिज ऊर्जा का संग्रहित होती है। ऑप्शन बी सही है। कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है, स्थितिज ऊर्जा का संग्रहित होती है। जैसे ही इसको हम जो फोर्स लगाए हुए हैं वो फोर्स को रिलीज करेंगे, तैसे ही या स्थितिज ऊर्जा किस में कन्वर्ट हो जाएगी, गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे ही इसमें फोर्स लगाए हैं जो रिलीज करेंगे, स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर से ओरिजिनल शेप में चल जाएगी, नॉर्मल कंडीशन में चल जाएगी। तो किसी संकुचित स्प्रिंग में, किसी संकुचित स्प्रिंग में स्प्रिंग में सामान्य लंबाई के स्प्रिंग से अधिक ऊर्जा होती है, ठीक है, क्योंकि संकुचित होने के कारण स्प्रिंग में अधिक स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। स्थिति अधिक क्या होती है, स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। चलिए क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर देखते हैं 144। क्वेश्चन नंबर 144 कहता है जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसकी संभाविता स्थितिज ऊर्जा इनमें किसमें परिवर्तित होती है। देखिए कोई बंदूक है, कोई बंदूक है, उससे क्या हो रहा है, उससे गोली चल रहा है, ठीक है, उससे गोली चलाई जा रही है, तो उससे गोली चलाई जा रही है तो उसमें कौन सी ऊर्जा, किस ऊर्जा किस ऊर्जा में रूपांतरित होती है। तो पहले तो वो नॉर्मल कंडीशन में है तो उसमें उसके पास क्या है, स्थितिज ऊर्जा है, तो किस ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, तो स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। लेकिन जो बंदूक है उसकी मास ज़्यादा होने के कारण गतिज ऊर्जा इसमें कम होती है और जिसके जिसके मास कम हो जाता है उसके, जैसे गोली का मास कम हो जाता है तो इसकी गतिज ऊर्जा अधिक हो जाती है। अब देखिए कहता है, इसका ऑप्शन ए सही है, कहता है जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसके संभाविता स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है। किसी वस्तु में इसकी गति के कारण कार्य करने की जो क्षमता उत्पन्न होती है उसे उस वस्तु की गतिज ऊर्जा कहते हैं। कार्य करने की क्षमता उत्पन्न होती है उसे क्या कहते हैं, उस वस्तु की गतिज ऊर्जा कहते हैं। एम द्रव्यमान की एक वस्तु भी वेग से चल रही हो तो वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी, काइनेटिक energy क्या होगी, एम द्रव्यमान है भी वेग से चल रहा है तो काइनेटिक energy होगा one by two, one by two M V square, क्या होगा, one by two M V square इसका मान होगा। क्वेश्चन नंबर 145 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 145 कहता है, 145 कहता है क्वेश्चन नंबर 5 केजी और 10 केजी द्रव्यमान की दो इस्पात के गेंदों, यानी कि एक गेंद है 5 केजी, एक गेंद है 5 केजी का और दूसरा है 10 केजी का, दूसरा क्या है 10 केजी का है।
दो गेंदों की गतिज ऊर्जा समान है, काइनेटिक एनर्जी क्या है दोनों का समान है, ठीक है। यदि संभावना हो तो संभावना यदि संभावना हो तो कौन सी गेंद तेज गति से तेज गति से कौन सी गेंद तेजी से गति कर रही है, यानी कि मान के चलिए कि दोनों का काइनेटिक एनर्जी क्या है समान है, तो कौन सा गेंद जो है तेज गति से चलेगा, पाँच के जी वाला चलेगा या दस के जी वाला चलेगा। तो चलिए इसको समझते हैं। कहता है कि दोनों का काइनेटिक एनर्जी क्या है, दोनों का काइनेटिक एनर्जी सेम है, ठीक है, पाँच के जी वाला के भी और दस के जी वाला के भी, ठीक है। अब कौन सी गेंद जो पाँच के जी वाला है वो तेज गति से चलेगा कि दस के जी वाला तेज गति से चलेगा, तो चलिए हम लोग दोनों का रखते हैं, एक का एम वन वी वन करते हैं, एक का एम टू वी टू करते हैं। जो पाँच के जी वाला है उसका वी वन रखेंगे और पाँच जो दस के जी वाला है उसको वी टू रखेंगे। तो half M one V one is equal to half M two V two, यानी कि दोनों का जो काइनेटिक एनर्जी है वो सेम है। अब दोनों का मान रखते हैं, हाफ दो, दोनों तरफ रहेगा, हाफ एम कितना है, एक का पाँच के जी है और वी वन इसका वेलोसिटी नहीं दिया हुआ है। दूसरा क्या है, हाफ एम टू कितना है, दस के जी है, इसका वेलोसिटी भी नहीं दिया हुआ है, वी टू रखेंगे इसको, तो हाफ से हाफ कट जाएगा और पाँच से पाँच दूना दस, यानी कि we one is equal to हो जाएगा, V one is equal to two V square, क्या हो जाएगा, V one is equal to V one square is equal to two V square हो जाएगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब है वी वन, कहने का मतलब है वी वन का मान ज़्यादा होगा और वी टू का मान कम होगा, वी वन का मान ज़्यादा होगा और वी टू का मान कम होगा। कहने का मतलब है कि वी वन का मान ज़्यादा होगा और वी टू का मान कम होगा, यानी क्या है, पाँच के जी की वस्तु जो है वह अधिक गति से चलेगा और दस के जी का वस्तु जो है से कम गति कम गति से चलेगा। यही तो होता है गोली और बंदूक में, बंदूक का जो वजन होता है ज़्यादा होता है इसीलिए उसका वेलोसिटी कम जाता है, और जिस गोली का जो वजन होता है वो कम होता है उसका वेलोसिटी ज़्यादा हो जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे 146। क्वेश्चन नंबर 146 कहता है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 146 कहता है, 146 कहता है स्थिति या आकृति, स्थिति या आकृति में हुए परिवर्तन, स्थिति या आकृति में हुए परिवर्तन के कारण वस्तु में निहित ऊर्जा को क्या कहते हैं। मान के चलिए स्थिति या आकृति, जैसे कोई वस्तु को दबा दिया गया, उसको आकृति में क्या कर दिए, स्प्रिंग को हम लोग दबा दिए तो उसकी आकृति में क्या कर दिए, चेंज कर दिए, उसकी स्थिति में क्या कर दिए, चेंज कर दिए, तो उसमें कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होगी, कौन सी ऊर्जा निहित होगा। तो उसमें जब भी ऊर्जा निहित होगा तो स्थिति ऊर्जा निहित होगा। स्थिति और आकृति में चेंज करेंगे, परिवर्तित करेंगे तो कौन सी ऊर्जा निहित होगा, स्थितिज ऊर्जा निहित होगा। ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर 147 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 147 कहता है यांत्रिक ऊर्जा यानी मैकेनिकल ऊर्जा। अभी देखे थे हम लोग मैकेनिकल ऊर्जा के बारे में, तो मैकेनिकल ऊर्जा जो होता है so kinetic energy plus potential energy का योग होता है। क्या होता है, kinetic energy plus potential energy का योग होता है। कौन, मैकेनिकल एनर्जी। तो ऑप्शन कौन सा सही है? Mechanical energy is equal to गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा, यानी कि ऑप्शन बी सही है। कौन सा सही है? ऑप्शन बी सही है, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। चलिए आगे देखते हैं। कहता है कहता है वन फोर्टी एट क्वेश्चन कहता है एक खींचे हुए धनुष, देखिए फिर से इसकी स्थिति में परिवर्तित कर रहे हैं, एक धनुष है उसका खींचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय, जब खींचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय धनुष की स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है? अब अगर जो धनुष को खींच के रखे हुए हैं, धनुष को क्या किए हैं, खींच के रखे हुए हैं, खींच के रखे हुए हैं, तो उसमें कौन सी ऊर्जा है? तो उसमें सिर्फ और सिर्फ स्थितिज ऊर्जा है, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी है। और जैसे ही धनुष को खींच के छोड़ दिए तो उसके तीर जो है उसमें कौन सी ऊर्जा, कौन सी ऊर्जा हो जाएगी? तो उसमें हो जाएगी गतिज ऊर्जा, यानी काइनेटिक काइनेटिक एनर्जी। तो स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल गया? काइनेटिक एनर्जी में बदल गया, यानी कि गतिज ऊर्जा में बदल गया। तो ऑप्शन इसका बी सही है। कहता है एक खींचे हुए धनुष के तीर छोड़ते समय, यानी कि जब तीर छोड़ रहे हैं तो कौन छोड़ते समय धनुष की स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है? तो धनुष धनुष की स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है? तो बदल जाती है काइनेटिक एनर्जी में बदल जाती है, यानी गतिज ऊर्जा में बदल जाती है। इसका डिस्कशन कहता है एक तने हुए धनुष में जब धनुष की डोरी तनी होती है तब तक धनुष की उसकी विशेष स्थिति के कारण स्थितिज ऊर्जा संचित होती है। क्या रहती है? स्थितिज ऊर्जा उसमें संचित रहती है। लेकिन जैसे ही धनुष की डोरी को छोड़ता छोड़ा जाता है जिससे तीर को ऊर्जा प्राप्त होती है, जैसे ही छोड़ते हैं तो उसे तीर को क्या होती है? ऊर्जा प्राप्त होती है एवं वह तीव्र गति से आगे बढ़ती है। इस प्रकार धनुष की गतिज स्थितिज ऊर्जा तीर की गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। क्या होता है? गतिज ऊर्जा तीर की स्थितिज ऊर्जा तीर की गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 149 देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है इनमें से कौन सा स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन ए में कहता है एक संकुचित स्प्रिंग, ये तो अभी पिछले ही पीछे ही क्वेश्चन में देखे थे, क्या है? स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है, पोटेंशियल एनर्जी का। फिर कहता है बहता हुआ जल, जो बहता हुआ जल है वो फ्लो कर रहा है तो स्थिर नहीं है, तो इसमें क्या है? काइनेटिक एनर्जी, यानी कि बह रहा है, गति कर रहा है, तो इसमें काइनेटिक एनर्जी है। तो यह स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, ऑप्शन बी सही है। चलिए अब ऑप्शन सी भी पढ़ लेते हैं। कहता है उठाया हुआ हथौड़ा, ये भी हम लोग देखें, जब उठाया हुआ हथौड़ा उसको भी हम लोग पता है क्या है, वह भी पोटेंशियल एनर्जी है, यानी कि स्थितिज ऊर्जा है। फिर कहता है डी में कहता है एक बांध में संचित किया गया जल, ये भी पोटेंशियल एनर्जी यानी स्थितिज ऊर्जा का है, ये भी बह नहीं रहा है, फ्लो नहीं कर रहा है, यह का एक जगह स्थिर है, इसमें स्थितिज ऊर्जा का संचय है। तो ऑप्शन बी सही है, बहता हुआ जल में क्या होता है? काइनेटिक एनर्जी होता है, तो यह स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, यानी कि ऑप्शन बी सही है। चलिए अब लोग आगे देखते हैं, हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है।
अगला क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन नंबर 150 कहता है, पहाड़ से गिर रहे किसी पिंड में होती है। पहाड़ पर कोई पिंड है, मान के चलिए कि यहाँ पे एक पहाड़ है, उस पर एक पिंड रखा हुआ है, वह गिर रहा है नीचे की ओर, तो उस पिंड में होती है कौन सी ऊर्जा? पहाड़ से गिर रहे किसी पिंड में होती है तो उसमें स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों होती है। ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन ए सही है। देखिए इसका डिस्कशन देखते हैं। कहता है यदि किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता उसकी गति के कारण हो तो वह गतिज ऊर्जा होती है। उसकी गति के कारण हो तो क्या होती है? वह गतिज ऊर्जा होती है। जब किसी वस्तु में किसी विशेष दशा की स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता होती है तो उसमें स्थित स्थितिज ऊर्जा होती है, यानी कि रुका हुआ हो तो या संकुचित किया हुआ हो, उसमें कार्य करने की क्षमता हो तो उसको क्या कहते हैं? स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। और किसी ऊंचाई से गिरते हुए वस्तु की पहाड़ गिरते हुए वस्तु अथवा पहाड़ से गिरते हुए किसी पिंड की गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा दोनों होती है। गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा क्यों होती है? क्योंकि वो हाइट पे है, हाइट पे है तो उसमें स्थितिज ऊर्जा होगा एमजीएच के कारण, ठीक है। और नीचे गिर रहा है तो वेलोसिटी में आ गया तो उसमें काइनेटिक energy होगा। तब क्या होता है, जैसे जैसे वो नीचे आते जाता है तो स्थितिज ऊर्जा में कमी होती है और काइनेटिक energy में वृद्धि होती है। आपको पता है कि energy को न नष्ट किया जाता है और नहीं उसको आविष्कार किया जाता है या बनाया जाता है, वह एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफर होता है। तो पहले क्या था, एमजीएच था, यानी कि वह स्थितिज ऊर्जा उसके में था, और जैसे ही वह नीचे आ रहा है तो हाइट कम रहा है, तो उसमें हाइट कम रहा है तो एमजीएच कम रहा है, यानी कि स्थितिज ऊर्जा कम रही है और काइनेटिक energy बढ़ रही है, यानी कि गतिज ऊर्जा बढ़ रही है। तो वह नीचे गिर रहा है तो दोनों होगा, उसमें स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों होगा, यानी कि ऑप्शन ए सही है। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं एक सौ इक्यावन। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन कहता है मास एम के साथ, कितना है मास, उसका मास है, कोई वस्तु का मास है एम, कितना है मास, एम है। मास एम के साथ, एम के साथ चलती हुई वस्तु की गतिज ऊर्जा ई के है, ई और के लिखा हुआ ई के है, का मूल्य क्या होगा, क्या ई के का मूल्य क्या होगा यदि उसकी गति भी से बढ़कर टू भी कर दिया जाए, ठीक है। उसको क्या कर रहा है, काइनेटिक energy में चेंज कर रहा है, कह रहा है कि वेलोसिटी भी से बढ़ करके टू भी हो जाएगा। क्या हो गया, वेलोसिटी भी से बढ़ के टू भी हो गया, यानी कि दो गुना परिवर्तित हो रहा है। तो आपको पता है कि वेलोसिटी का स्क्वायर चलता है, जैसे ही वेलोसिटी में दो गुना करेंगे, हम लोग देखे थे डिस्कशन करके कि दो गुना करेंगे तो काइनेटिक energy में चार गुना का परिवर्तन होता है। कितना गुना का होता है, चार गुना का। जैसे ही वेलोसिटी में तीन गुना करेंगे तो काइनेटिक energy में नौ गुना का परिवर्तन होगा, यानी कि ऑप्शन बी सही है। ठीक है, चलिए फिर से इसको समझ लेते हैं एक बार डीपली से कि कैसे दो गुना से चार गुना हो जाता है। तो हम लोग नॉर्मली काइनेटिक energy बराबर क्या होता है, one by two M V square. क्या होता है, one by two M V square. तो इधर रखेंगे सिर्फ भी वाला, इधर रखेंगे टू भी वाला, ठीक है। तो one by two M V square यहाँ पे रख दिया one by two M V square, ठीक है।
जैसे ही v के जगह पर टू भी रखेंगे तो इसमें इसको स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा one by two four m v square, one by two four m v square. अब one by two m v square को हम लोग क्या कहते हैं, काइनेटिक energy कहते हैं, ठीक है। इसका मान रखे थे काइनेटिक energy बराबर, तो यहाँ पे four into four into kinetic energy, यानी कि कितना गुना हो गया काइनेटिक energy का, चार गुना हो गया। दो गुना वेलोसिटी बढ़ाएंगे तो चार गुना हो जाएगा काइनेटिक energy का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन कहता है दो केजी द्रव्यमान की एक वस्तु, इस, इसका मास कितना है दो केजी, द्रव्यमान की एक वस्तु ऊपर की ओर 20 मीटर पर सेकेंड के प्रारंभिक वेग से फेंकी जाती है, यानी कि प्रक्षेपित की जाती है 20 मीटर पर सेकेंड की वेग से फेंकी जाती है। दो सेकेंड बाद उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। देखिए अब इसका फॉर्मूला होता है दो सेकेंड बाद, कितना बाद, दो सेकेंड बाद उसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी। इसका यू दिया हुआ है, यू यू का मतलब होता है प्रारंभिक वेलोसिटी, यू का मतलब होता है प्रारंभिक वेलोसिटी, यू दिया हुआ है 20 मीटर पर सेकेंड, क्या दिया हुआ है यू 20 मीटर पर सेकेंड। अब हम लोग पता करेंगे कि दो सेकेंड बाद जब ऊपर जाएगा, दो सेकेंड बाद, तो दो सेकेंड बाद इसका वेलोसिटी कितना होगा, दो सेकेंड बाद इसका वेलोसिटी कितना होगा। तो यू बराबर फार्मूला, v बराबर फार्मूला होता है, v निकालने का फार्मूला होता है v is equal to u plus v is equal to u minus g t, v is equal to u minus g t होता है। तो u कितना दिया हुआ है 20 मीटर पर सेकेंड, और g कितना दिया हुआ है, g का मान आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दे दिया है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या दिया हुआ है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि 10। कितना सेकंड बाद हम लोग वेलोसिटी निकाल रहे हैं, तो दो सेकंड के बाद वेलोसिटी इसका क्या होगा, इसमें दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि टी के जगह पर दो। अब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, तो बीस माइनस बीस यानी कि जीरो। कहने का मतलब दो सेकंड बाद इसका वेलोसिटी हो जाएगा जीरो मीटर पर सेकंड, यानी कि वह जाकर के दो सेकंड बाद ऊपर रुक जाएगा। तो जैसे ही इसका वेलोसिटी हो जाएगा zero metre per second, zero metre per second, अब भी का मान कितना आ गया, जीरो आ गया। तभी कितना कह रहा है कि दो सेकंड बाद इसका गतिज ऊर्जा क्या होगी। अब निकालते हैं इसका गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक energy बराबर फॉर्मूला होता है one by two m v square. क्या होता है one by two m v square. V का मान कितना आ रहा है दो सेकंड बाद, तो जीरो आ रहा है भी का मान। जैसे ही भी का मान जीरो रखेंगे तो यानी काइनेटिक energy का मान क्या हो जाएगा, दो सेकंड बाद जीरो हो जाएगा, यानी कि जीरो जूल इसका काइनेटिक energy होगा। अगर जो भी का मान दो चार पाँच छः जो भी आता तो इसका काइनेटिक energy का मान निकल जाता, और भी का मान नहीं आया तो क्या हुआ, भी का मान जीरो आया तो काइनेटिक energy का मान जीरो आएगा, यानी कि वहां पे जो वस्तु है वो वस्तु का वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। चलिए इसी प्रकार अगर जो दूसरा इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू दूसरा चेंज कर देता और तब क्या बनता, तब उसको फिर से हम लोग भी निकालते, भी का मान जो भी आता वो काइनेटिक energy के फॉर्मूला में पुट करते तो जो आंसर आता वो क्या हो जाता, उसका काइनेटिक energy हो जाता। चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 153। 153 कहता है, क्वेश्चन नंबर 153 कहता है।
पाँच मीटर पर सेकंड की गति से, पाँच मीटर पर सेकंड, कितना, पाँच मीटर पर सेकंड की गति से गति से गतिशील बाईस केजी वजन वाले वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगा। तो एम दे दिया है आपको दोस्तों, एम कितना दे दिया है, बाईस केजी, वेलोसिटी भी दे दिया है पाँच मीटर पर सेकंड, वेलोसिटी क्या दे दिया है, पाँच मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब कह रहा है काइनेटिक energy क्या होगा, तो काइनेटिक energy बराबर आपको पता है क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। क्या होता है, half M V square, half M V square यानी कहने का मतलब हाफ बाईस के जी इंटू एम भी कितना है, भी है पाँच मीटर पर सेकंड, इसका स्क्वायर करेंगे तो इसको से काटेंगे यानी कि इलेवन बार में कट जाएगा, ग्यारह इंटू पच्चीस जो भी आएगा वो हो जाएगा काइनेटिक energy, यानी कि आ जाएगा दो सौ पचहत्तर जूल। कितना, दो सौ पचहत्तर जूल हो जाएगा से काइनेटिक energy हो जाएगा इसका, दो सौ पचहत्तर जूल क्या हो जाएगा इसका, काइनेटिक energy हो जाएगा। चलिए इसका ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन कहता है गिरते हुए नारियल में होता है। देखिए गिरते हुए नारियल, नारियल में क्या है, नारियल क्या आ रहा है, गिर रहा है, तो गिरते हुए नारियल में होता है, तो नारियल क्या कर रहा है, गिर रहा है, यानी गिर रहा है तो वो गति कर रहा है, तो गिरते हुए नारियल में होगा गतिज ऊर्जा। क्या होगा, गतिज ऊर्जा। जो पहाड़ से गिर रहा था उसमें गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा दोनों होगा, लेकिन नारियल जो है से गिर रहा है, उसे गिरते हुए नारियल में क्या होगा, गतिज ऊर्जा होगा। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ऑप्शन सी कहता है, ऑप्शन सी सही है। इसका डिस्कशन देखते हैं। किसी वस्तु में कार्य करने वाली क्षमता, कार्य करने की क्षमता यदि उसकी गति के कारण होती है तो उसमें क्या होता है, गतिज ऊर्जा होता है। जैसे ऊंचाई से गिरती हुई वस्तु, बहता हुआ पानी, बहती हुई हवा, घूमता हुआ पहिया आदि सब किसमें आता है, सब सब आता है गतिज ऊर्जा में आता है, काइनेटिक energy में आता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन कहता है ग्यारह के जी की एक वस्तु, उसका मास कितना दिया हुआ है दोस्तों, इसका मास दिया हुआ है ग्यारह के जी की एक वस्तु भूमि से पाँच मीटर ऊंचाई पर है, तो इसमें निहित ऊर्जा क्या होगा, निहित ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो जैसे ही ये ऊंचाई पर है, मान के चलिए कि यहाँ पे सरफेस है, इससे इतना ऊपर, इतना ऊपर एक टेबल पे रखा हुआ है, पाँच मीटर ऊपर टेबल पर रखा हुआ है एक वस्तु, उसका मास कितना दिया हुआ है ग्यारह के जी, ग्यारह के जी और हाइट कितना दिया हुआ है पाँच मीटर। अब कह रहा है इसमें कौन सी ऊर्जा होगा, तो ये तो गति नहीं कर रहा है, तो यानी कि इसमें स्थितिज ऊर्जा होगा। तो स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है, पोटेंशियल energy का फॉर्मूला होता है एम जी एच। एम कितना दिया हुआ है ग्यारह, जी कितना दिया हुआ है, जी दिया हुआ है, क्वेश्चन में मान दे दिया है जी का, जी का मान दे दिया है, एम है ग्यारह, एम है ग्यारह के जी, एम है ग्यारह के जी, ग्यारह के जी और जी का मान कितना दे दिया हुआ है नाइन पॉइंट एट दिया हुआ है, और कितना मीटर ऊपर है तो पाँच मीटर ऊंचाई पर है, यानी कि इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच सौ उनचालीस जूल, पाँच सौ उनचालीस जूल इसका ऊर्जा हो गई, स्थितिज ऊर्जा इसमें निहित है, यानी कि ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 156 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 156 कहता है दोस्तों 14 केजी की एक वस्तु, फिर से इसको मैं क्या दे दिया है, इसको मैं फिर से मास दे दिया आपको और हाइट दे दिया है, फिर से आपको क्या कह रहा है कि स्थितिज ऊर्जा निकालें। तो 14 केजी की एक वस्तु है, कितना केजी के, एम दे दिया है, 14 केजी की एक वस्तु भूमि से 5 मीटर की ऊंचाई पर है, तब इसमें निहित ऊर्जा क्या होगी, तो इसमें भी निहित ऊर्जा कौन सी होगी, पोटेंशियल एनर्जी यानी कि स्थितिज ऊर्जा होगी। तो स्थितिज ऊर्जा कहने का मतलब कौन सी फार्मूला से निकालेंगे, एम जी एच से निकालेंगे। एम कितना दिया हुआ है 14, एम कितना दिया हुआ है 14 के जी, जी कितना दिया हुआ है, जी का मान अब क्वेश्चन में दे दिया है, या तो 9.8 देगा या तो 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर देगा। तो जी का मान दिया हुआ है 9.8 और एच कितना है, एच है 5 मीटर, तो इसको यहाँ पे रखेंगे 14 के जी 9.8 इंटू पाँच मीटर, तो इसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आ जाएगा छः सौ छियासी जूल जो है इसका आंसर आ गया, यानी कि ऑप्शन सी सही है। क्वेश्चन नंबर एक सौ संतावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ संतावन कहता है, क्वेश्चन नंबर एक सौ संतावन कहता है पाँच के जी की एक वस्तु जब भूमि से दस मीटर की ऊंचाई पर है, ठीक है, मैंने पाँच के जी पंद्रह के जी का एक वस्तु है, मास दे दिया है आपको, द्रव्यमान दे दिया है पंद्रह के जी, एक वस्तु भूमि से दस मीटर की ऊंचाई पर है, कितना मीटर की ऊंचाई पर है, दस मीटर की ऊंचाई पर है, उसमें निहित ऊर्जा, तो आपको पता है कि कौन सी ऊर्जा निहित होगी, पोटेंशियल एनर्जी, तो कितना होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच, तो आपको जी का मान दे दिया है, एम का मान भी दे दिया है और जी एच का भी मान दे दिया है, तो आप इससे निकाल लेंगे एम जी एच से। तो एम जी एच में कितना रखेंगे, एम कितना है पंद्रह, जी कितना है दस दिया है जी का मान, अब एच कितना दिया है दस दिया है, इसको गुना करेंगे तो यानी कि पंद्रह सौ जूल जो है से इसका एनर्जी होगा, पोटेंशियल एनर्जी, यानी कि ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठावन देखिए, क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठावन कहता है, एक सौ अंठावन कहता है किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा एक सौ बीस जूल है, किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी जो है से एक सौ बीस जूल दे दिया है आपको, ठीक है, इसका द्रव्यमान पंद्रह के जी है तो वस्तु का वेग क्या होगा, एम का मान दे दिया है पंद्रह के जी, एम का मान कितना दिया है पंद्रह के जी, तो वस्तु का वेग का वेग क्या होगा, वी इज इक्वल टू क्या होगा, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लगाएंगे, काइनेटिक energy is equal to होता है half M V square, half M V square, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी का मान कितना दिया है एक सौ बीस दे दिया है, एम का मान आपको दिया है कितना, हाफ रखेंगे यहाँ पे, एम का मान कितना दिया है पंद्रह, एम का मान दिया है कितना पंद्रह, भी का मान नहीं दिया है, भी का मान नहीं दिया है तो यहाँ पे भी क्या स्क्वायर कर देंगे ऐसे ही सिंपली, तो इसको यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे यानी दो सौ चालीस हो जाएगा और पंद्रह को यहाँ पे लाएंगे तो यानी कि पंद्रह डिवाइड में आ जाएगा और उधर क्या बच जाएगा भी स्क्वायर, ठीक है। और जैसे ही इसको सोल्व करेंगे तो ये सोलह बार में कट जाएगा, सोलह is equal to V square, सोलह is equal to V square रहेगा, वी स्क्वायर वी स्क्वायर, यानी कि भी का मान हो जाएगा चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, चार मीटर पर सेकेंड। भी का मान क्या होगा, चार मीटर पर सेकेंड, यानी कि ऑप्शन ऑप्शन क्या आ गया, ऑप्शन आ गया ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ कहता है पंद्रह के जी द्रव्यमान की एक वस्तु आठ मीटर पर सेकेंड के एक समान गति से चल रही है तो उसकी काइनेटिक energy क्या होगा या गतिज ऊर्जा क्या होगा। तो kinetic energy is equal to होता है हाफ एम वी स्क्वायर। क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। एम का मान क्या है, एम का मान दिया हुआ है आपको पंद्रह के जी और वी का मान दिया हुआ है आपको आठ मीटर पर सेकेंड, आठ मीटर पर सेकेंड। तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे half M V square, M का मान पंद्रह और आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का स्क्वायर करें तो इसमें लिखेंगे यहाँ पे हाफ इंटू पंद्रह इंटू आठ गुने आठ, तो इसको से चार बार में काट देंगे तो हो जाएगा पंद्रह चौके साठ, पंद्रह चौके साठ इंटू आठ, आठ छक अड़तालीस, यानी कि चार सौ अस्सी जूल जो है से इसमें ऊर्जा होगी। कौन सी ऊर्जा होगी, काइनेटिक energy. तो ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 160 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 160 देखते हैं। 160 क्वेश्चन नंबर, ग्यारह के जी की एक वस्तु, इसका मान कितना दिया हुआ है, एम का मान, एम का मान दिया है ग्यारह के जी और हाइट कितना दिया हुआ है, छः मीटर की ऊंचाई पर है, तो उसमें निहित ऊर्जा क्या होगा, जी का मान दे दिया है नाइन पॉइंट एट। तो इसमें कौन सा फार्मूला लगाएंगे, पोटेंशियल energy पूछ रहा है तो कौन से फार्मूला लगाएंगे, एम जी एच का। एम जी एच, एम कितना दिया हुआ है, एम दिया हुआ है ग्यारह के जी, जी कितना दिया हुआ है नाइन पॉइंट एट और एच कितना दिया हुआ है छः, यानी कि इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो छियासठ इंटू नाइन पॉइंट एट, छियासठ इंटू नाइन पॉइंट एट जूल जो होगा इसमें स्थितिज ऊर्जा होगा। तो चलिए आज क्वेश्चन नंबर 160 तक देखें, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 161 से स्टार्ट करेंगे।